मेरा नाम इकबाल सिंह है, मैं रहने वाला हूँ खैरी का हूँ और मैं यहाँ से अपने घर से शाम के टाइम ड्यूटी जाने जा रहा था और यहाँ से मैं जैसे डेढ़ डेढ़ किलोमीटर ऊपर गया, एक खनन की ट्राली आ रही थी भरी हुई और उसने एकदम कट मार के मुझे टक्कर मारी। टक्कर मारने के बाद मेरी टांग कट गई बिल्कुल। जब मैं फट्टा बांधा मैंने नीचे, फट्टा बाँध के अपनी टांग मैंने खुद बाँध के और कपड़े से बाँध के मैंने टांग को, फिर मैं गाड़ी में बैठा, मैं हिमालयन आ गया। और खाने पीने की बड़ी दिक्कत हो रही है इस टाइम, खर्चा चलाना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और ट्रैक्टर वाले ने ना तो मुझे कोई खर्चा दिया और ना ही कोई मुआवजा मिला, कुछ नहीं मिला।
नमस्कार, मैं राजेश पांडे आज पहुँचा हूँ खेरी गाँव में इकबाल सिंह जी के पास। इकबाल सिंह जी की Doiwala में लगभग 15-16 साल टेलरिंग शॉप रही है और व्यवहार कुशल हैं और हर किसी की मदद के लिए आप हमेशा तैयार रहते हैं। इकबाल जी ने बाद में अपने घर के पास एक टेलरिंग शॉप खोली थी। आप सामाजिक कार्यों से जुड़े रहे, हर किसी की मदद करने के लिए आप हमेशा तैयार रहे। पर 11 नवंबर को शाम करीब पौने सात बजे आपके साथ एक दुर्घटना हो गई। इस दुर्घटना में आपका एक पैर बुरी तरह जख्मी हो गया और आज स्थिति यह है कि आप चल नहीं पाते। आपके पैर में अभी भी जख्म बना हुआ है। एक बड़ा ऑपरेशन आपका हुआ। आप चार महीने से घर पर हैं। आप टेलरिंग शॉप चलाने के साथ आप बतौर गार्ड सेवाएँ भी दे रहे थे। आपके साथ ये जो हादसा हुआ, इसके बाद आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत ख़राब हो गई है। खेतीबाड़ी की भी बहुत ज़मीन आपके पास नहीं है। घर परिवार कैसे चलाएँ, ये सवाल आपके सामने खड़ा हो गया है। इकबाल जी के साथ जो दुर्घटना हुई, वो खनन ट्रॉली ने आपको टक्कर मारी है और उस समय जब आप अपनी ड्यूटी पर जा रहे थे और ट्रॉली टक्कर मारने के बाद वो ड्राइवर उस ट्रॉली को लेकर भाग गया और मानवता के नाते ही वो रुक जाता, उनको अस्पताल पहुंचाता और उनकी मदद करता तो कितनी बड़ी बात होती। लेकिन आज उनकी मदद के लिए कोई नहीं आ रहा है।
मेरा नाम इकबाल सिंह है, मैं रहने वाला हूँ खैरी का हूँ और मैं यहाँ से अपने घर से शाम के टाइम ड्यूटी जाने जा रहा था और यहाँ से मैं जैसे डेढ़ डेढ़ किलोमीटर ऊपर गया, एक खनन की ट्राली आ रही थी और उसने एकदम कट मार के मुझे टक्कर मारी। टक्कर मारने के बाद मेरी टांग कट गई बिल्कुल। टांग कटने के बाद करीबन मैं आधा घंटा पड़ा रहा वहीं पे ही। करीबन शाम के टाइम छः बज के पैंतालीस मिनट का टाइम था और ड्यूटी मेरी सात बजे से चालू थी। और मैं वहाँ से जैसे मैं वहाँ पड़ा रहा, ट्रैक्टर वाले ने मार के टक्कर पाँच मिनट खड़ा रहा होगा। उसके बाद बहुत बंदे खड़े रहे वहाँ पे, सब तमाशा देखते रहे, मुझे किसी ने नहीं उठाया। और फिर आके मेरे भांजे को पता लगा, वो मुझे आया वहाँ पे, देखा उसने मामा जी पड़े हैं। उसने आके देखा, मैंने खुद अपनी टांग बांधी। ये बच्चों को कहा, मैंने कहा भाई मेरा पैर तो बहुत ज़्यादा कट कट चुका, लटक चुका है, मुझे एक फट्टा दे दो। फट्टा लेके मैंने टांग बांधी। जब मैं फट्टा बांधा मैंने नीचे, फट्टा बांध के अपनी टांग मैंने खुद बांध के और कपड़े से बांध के मैंने टांग को, फिर मैं गाड़ी में बैठा, मैं हिमालयन आ गया। और उस टाइम की समय की बात तो मैंने आपको बताई दी, छः बज के पैंतालीस मिनट में मेरे चोट लगी है और ग्यारहवां महीना था और ग्यारह ही तारीख थी और नवंबर का महीना था। आज करीबन चार महीने होने जा रहे हैं, मैं अपने घर पे ही हूँ इस टाइम। और मेरे हिमालयन में जो भी इलाज लगा है और मुझे बहुत दिक्कत आई, अभी तक मेरे तीन तो बच्चे हैं और खाने पीने की बड़ी दिक्कत हो रही है इस टाइम, खर्चा चलाना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और ट्रैक्टर वाले ने ना तो मुझे कोई खर्चा दिया और ना ही कोई मुआवजा मिला, कुछ नहीं मिला। और रहा प्रशासन की तरफ से, प्रशासन की तरफ में हमने हमने हर एक जगह रिपोर्ट दी, Doiwala थाने में दी, एसडीएम को दी और हमारे जितने भी अपने देहरादून में थे हमने वहाँ भी पहुँचाई। मुख्यमंत्री का वास्ते में जो मुख्यमंत्री पीए उससे भी बताया हमने, मगर हमें कहीं से कोई मदद नहीं मिली। और मैं बहुत दुखी हूँ और मैं घर पे ही हूँ इस टाइम। और इस टाइम देखो ये फरवरी का महीना चल रहा है, आज करीबन पच्चीस या छब्बीस तारीख हो चुकी है, सत्ताईस तारीख हो चुकी है। अब मैं घर पे ही हूँ और मेरी मदद के लिए कोई नहीं आया। और मैं यहाँ पे खैरी में रहता हूँ और मेरे बच्चे भी हैं बेचारे छोटे छोटे, और मैं बहुत परेशान हूँ और मैं ख़र्चे से बहुत तंग हूँ इस टाइम।
इससे पहले आप क्या काम करते थे?
मैं इससे पहले लेडीज़ टेलर का काम करता था और Doiwala मेरी दुकान थी खालसा टेलर के नाम से, करीबन 10-15 साल दुकान रखी Doiwala में। उसके बाद मैं वहाँ से काम छोड़ के खैरी में दुकान बना ली थी। यहाँ से मैं यहीं पे काम करता था खैरी में। हिमालयन से जॉब करके मैं आके दो तीन घंटे काम दुकान में कर लेता था। उस दिन से मेरी दुकान भी बंद है अब। अब खर्चे की बहुत दिक्कत है और मैं आगे करूँ तो करूँ क्या मैं।
जो खनन से भरी ट्रॉलियां हैं वो लगातार इस इलाके से होकर जाती हैं।
हाँ जी, यहाँ रात को खनन बहुत चलता है और यहाँ पे अनाधुन ट्रालियाँ चलाते हैं और भगाते हैं और आगे ना तो कोई बच्चा देखते हैं, कोई आ रहा कोई नहीं आ रहा।
टेलरिंग शॉप आपकी थी, आप बतौर गार्ड सेवाएं दे रहे थे, लगभग कितना कमा पा रहे थे?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। करीबन वहाँ पे बारह हज़ार रुपये सैलरी थी, बारह घंटे की ड्यूटी थी। हम लोग रात की ड्यूटी करता था ज़्यादातर मैं, और रात को ड्यूटी करके मैं फिर अपने दिन में दुकान खोल लेता था मैं, चार पाँच घंटे सोने के बाद। फिर हम लोग फिर शाम को ड्यूटी चले जाते थे, फिर आ जाते थे।
और आज क्या स्थिति है आपकी कि खेती बाड़ी करते हैं, कुछ खेती बाड़ी भी है?
खेती बाड़ी भी देखो ना के बरोबर है, एक बीघा ज़मीन है, उसमें गेहूँ बो रखी है। बाकी कोई इतना खास बड़ा रोज़गार भी है नहीं, कोई घर का चलो हाँ भी खेती बाड़ी से कुछ आ रहा हो उधर से पैसा, ऐसा कुछ नहीं है। और इस टाइम खर्चे की बड़ी दिक्कत हो रही है। और मैं उस दिन से लाचार आदमी पड़ा हूँ बिल्कुल, रजाई बिस्तर पे ही मैं लैटरिन बाथरूम कर रहा हूँ और मैं चल फिर नहीं रहा बिल्कुल। टांग इस बुरी कदर से टूटी है कि दोनों हड्डियाँ टूट के बाहर आ चुकी थी। दो ऑपरेशन हुए हैं, एक महीने में पहले शुरू में ही हुआ, फिर एक महीने बाद हुआ ऑपरेशन। ना बैठ सकता हूँ बस बिस्तर के ऊपर ही, और लैटरिन बाथरूम में बिस्तर के ऊपर ही करता हूँ और मुझे बड़ी दिक्कत हो रही है। और मैं एक सामाजिक आदमी भी था, बढ़ चढ़ के हर एक चीज़ में हिस्सा लेता था और मैं लाचार हो गया हूँ, बिस्तर पे पड़ा हूँ मैं और मुझे बहुत बुरा लगता है। मैं कहीं आ नहीं जा सकता, कुछ आ नहीं सकता हूँ, कहीं जा नहीं सकता और नहाने धोने की बड़ी दिक्कत होती है। देखो अब जो बंदा लाचार होकर बिस्तर पे पड़ जाएगा तो और करेगा क्या आगे। और बहुत बुरी तरह से मुझे बहुत ही बुरा फील होता है कि इतना बंदा घूमने फिरने वाला, हर एक जगह काम में दौड़ के सबसे आगे जाने वाला, हर एक समाज में भंडारे में क्या और जितने भी समाज कल्याण के काम में हम लोग सबसे आगे रहते थे। आज मैं लाचार होकर बिस्तर पे बैठा हूँ और मुझे बहुत बुरा लगता है कि मैं दिन तो कट जाता है जैसे कैसे करते, रात नहीं कटती है। और रात काटने में मैं रात को एक डेढ़ बजे उठ जाता हूँ, फ़ोन देख लेता हूँ, फिर मैं लेट जाता हूँ, फिर उठ जाता हूँ, सारी रात मैं ऐसी काटता हूँ। मैं बहुत परेशान हूँ और मेरी दिल की बात मैं ही जान सकता हूँ। देखो और तो क्या जानेगा, जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है। जो इंसान दिन रात घूमने वाला था वो आज बिस्तर पे लेटा हुआ है और ये नहीं कह सकता हूँ या चार महीने हो चुके होने जा रहे हैं, आगे कितना टाइम लगेगा मैं कुछ कह नहीं सकता। अभी चलने फिरने लायक नहीं हुआ हूँ मैं। सबसे बड़ी बात तो देखो मुझे सारे लोग जानते थे, मेरे यार दोस्त भी बहुत अच्छे थे, पार्टियों से भी अच्छे संबंध थे, मेरे पास कोई मिलने नहीं आया। और मुझे बड़ा दुख की बात है, हम लोग इनके साथ में कंधा से कंधा मिला के चलते थे हर एक चुनाव के अंदर और प्रचार के लिए या मेरे साथ के लिए कोई मदद के लिए कोई नहीं आया। और मुझे बड़ी दुख की बात है ये कि मुझे बड़े दुख से कहना पड़ रहा है कि जो अब इंसान दिन रात काम करने वाला वो आज बिस्तर पे लेट गया है। और मेरे भाई वगैरह मुझे सपोर्ट करते हैं और बहुत अच्छी बात तो यह है, मैं जितना भी यहाँ पे भाइयों और के साथ में मेल जोल से रहा हूँ, मेरे भाइयों ने बहुत मेरे लिए करा है और कर भी रहे हैं इस टाइम ले। मेरा भाई है हरकमल सिंह जी, उन्होंने मेरी बहुत मदद करी है, वो अभी भी कर रहा है बेचारा। जिस दिन मैं एम्बुलेंस में अभी गया था शनिवार को, उन्होंने मुझे पैसे भी दिए बेचारे ने और बेचारे ने बहुत मदद करता है मेरी। वो खाना पीना वही देता है भाई यहाँ पे ला के, भाभी भी करती है, भाई भी करता है। मैं बड़ी दिक्कत में हूँ और मैं आपको क्या बता सकता हूँ, मैं तो बिस्तर पे लेटा हूँ, मैं तो अपना हाल अपना आप ही समझ सकता हूँ कितना दुख भरा हूँ इस टाइम।
मुझे भी इस घटना के बारे में कल ही पता चला इकबाल जी से। जब मैंने उनको फ़ोन किया तो पता चला कि वो बेड रेस्ट पर हैं, बिस्तर पर हैं। तो इन आर्थिक दिक्कतों से जूझ रहे हैं। अगर आपको लगता है कि आप इकबाल जी की कुछ मदद कर सकें तो बिल्कुल मदद कीजिएगा, उनसे ज़रूर मिलिएगा एक बार। खैरी गांव में रहते हैं और माता नलो वाली देवी मंदिर का जो रास्ता है उसी रास्ते पर आपका घर है। तो मैं तो यही अपील करूंगा कि इकबाल जी की मदद कीजिएगा। धन्यवाद। इकबाल जी, आप कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, मैंने तो जो बोलना था खैर बोल चुका हूँ मैं। मैं तो यही कहता हूँ प्रशासन से भी, मेरी गाड़ी भी अभी बल्कि थाने में ही खड़ी है, सुपर स्प्लेंडर गाड़ी अभी भी थाने के अंदर ही खड़ी है। हम तो गाड़ी भी नहीं छुड़वा पास पाए वहाँ पे, चल नहीं पाऊँगा मैं, गाड़ी कैसे छुड़ा छुड़ा पाऊँगा वहाँ जाके। अभी जाने की कोशिश करेंगे हम लोग, और वैसे थाने में जाएंगे, गाड़ी के लिए बात करेंगे, गाड़ी तो छुड़वानी है, वो गाड़ी भी नहीं है।
ठीक है इकबाल जी, हमसे बात करने के लिए धन्यवाद। और हम चाहेंगे कि
धन्यवाद आपका भी बहुत बहुत, आप लोग हमारे यहाँ आए और आपने मेरी दिल की बात सुनी है आप लोगों ने, आपका धन्यवाद, दिल से धन्यवाद बोल रहा हूँ आपको मैं।
और और हम चाहेंगे कि आप जल्दी स्वस्थ हों और अपने उस काम को आगे बढ़ाएं जो आप कर रहे थे और खुशियां बांटने का काम आप करते रहे हैं और करते रहेंगे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ईश्वर से ये प्रार्थना हम आपके लिए करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, धन्यवाद।
Thank you.